congress party की पूर्व अध्यक्षा सोनिया गांधी के 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में शामिल होने की खबरों के बीच शुक्रवार को कांग्रेस ने कहा कि पार्टी इसका फैसला लेगी और इस बारे में उचित समय पर बताया जाएगा। एक रिपोर्ट के अनुसार सोनिया गांधी के अलावा कांग्रेस के मौजूदा अध्यक्ष और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी को भी राम मंदिर उद्घाटन के कार्यक्रम में आमंत्रित किया गया है। पार्टी नेता जयराम रमेश ने कहा, राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी और पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आमंत्रित किया गया है। इस संबंध में उचित समय पर फैसला लिया जाएगा, जिसकी जानकारी उचित समय पर दी जाएगी। उन्होंने पार्टी के वरिष्ठ नेता सैम पित्रोदा के बयान से दूरी बनाते हुए कहा, उनका बयान कांग्रेस का आधिकारिक बयान नहीं है, वो पार्टी की ओर से नहीं बोलते हैं। इससे पहले सैम पित्रोदा ने सवाल किया था कि राम मंदिर असली मुद्दा है या फिर बेरोजगारी। सूत्रों के हवाले से अखबार लिखता है कि सोनिया और खड़गे को इसका निमंत्रण मिलने के तुरंत बाद इस पर पार्टी का स्टैंड क्या होगा, इसे लेकर आला नेताओं की बैठक हुई है। जिन नेताओं से परामर्श किया गया उनमें पी चिदम्बरम, अंबिका सोनी, केसी वेणुगोपाल, जयराम रमेश, दिग्विजय सिंह और रणदीप सुरजेवाला शामिल हैं। कुछ दिन पहले दिग्विजय सिंह ने एक समाचार एजेंसी से कहा था, राम मंदिर तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट किसी एक पार्टी का नहीं है, ऐसे में वहां जाने में क्या आपत्ति है। सोनिया जी इसे लेकर सकारात्मक हैं, या तो वो खुद जाएंगी या फिर हमारी तरफ से कोई प्रतिनिधि जाएगा। हालांकि ये बताया जा रहा है कि मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के लिए आया निमंत्रण पत्र किसी दूसरे को नहीं दिया जा सकता। ऐसे में कांग्रेस के लिए सोनिया गांधी की जगह किसी और को भेजना शायद मुमकिन न हो।